ఊ అంటావా అమ్మావా ఊ అంటావా అమ్మావా.
हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हाल फिलहाल Saubhagyavati Bhava नियम और शर्तें लागू सीरियल में नजर आने वाले dheeraj Dhooper के बारे में, जो आज टीवी इंडस्ट्री के बहुत ही जाना माना नाम बन चुके हैं, जो kundalibhagya और ससुराल सिमर का जैसे दमदार सीरियल में काम कर चुके हैं और इन्होंने अपने करियर की शुरुआत बहुत ही छोटी उम्र से की थी और आज ये अड़तीस साल के हैं और अपनी दमदार एक्टिंग और मेहनत के दम पर वो सब हासिल कर चुके हैं जिसके कभी वो सपने देखा करते थे। लेकिन फ्रेंड्स, इनका यह सफर इतना आसान नहीं था। इन्होंने यहाँ तक पहुँचने के लिए काफी स्ट्रगल किया है और आज इनकी इसी कहानी को इस वीडियो के थ्रू जानेंगे और साथ ही जानेंगे इनकी लाइफ से जुड़ी बहुत से इंटरेस्टिंग बातें जो शायद आप नहीं जानते होंगे, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए देर न करते हुए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल में नए आए हैं और अभी तक किया नहीं है लाइक और सब्सक्राइब, तो जल्दी से कर दीजिएगा लाइक और सब्सक्राइब, क्योंकि आपका एक लाइक और एक सब्सक्राइब हमें मोटिवेट करता है। तो चलिए वीडियो का स्टार्ट करते हैं।
I'll never let you go again like I did.
बीस दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को दिल्ली में एक मिडिल क्लास फैमिली में एक बहुत ही क्यूट बच्चे का जन्म हुआ, जिसे आज पूरी दुनिया dheeraj Dhooper के नाम से जानती है। और इस समय इनकी उम्र अस्सी साल है। dheeraj ने अपनी स्कूलिंग और कॉलेज की पढ़ाई कंप्लीट करने के बाद फैशन डिजाइनिंग में डिप्लोमा किया है। अगर इनकी फैमिली की बात की जाए तो इनकी फैमिली में इनके पेरेंट्स के अलावा दो भाई और एक बहन है। बचपन में ना ही उन्हें एक्टिंग का शौक था और ना ही वो एक्टर बनने के सपने देखते थे, लेकिन dheeraj को बचपन से ही क्रिकेट खेलना बहुत पसंद था और उनका सपना था कि वो क्रिकेटर बने। dheeraj अपने स्कूल में क्रिकेट के कैप्टन थे। उसके बाद जब dheeraj धीरे-धीरे बड़े होते गए और उन्हें लगा कि मुझे कुछ इंटरेस्टिंग करना चाहिए, और फिर बहुत मेहनत करने के बाद dheeraj को एयरफोर्स में जॉब मिल गई और फिर इन्होंने कई साल तक एयरलाइन में काम किया। dheeraj एक इंटरेस्टिंग स्टोरी शेयर करते हुए बताते हैं कि एक बार वो बॉलीवुड एक्टर सैफ अली खान के साथ फ्लाई कर रहे थे। इंटरव्यू लेते हुए dheeraj ने सैफ अली खान से एक क्वेश्चन पूछा कि आप एक्टर कैसे बने, और इन्होंने बोला सर मुझे भी कुछ एडवाइस दीजिए। तो सैफ अली खान ने कहा तू बॉम्बे आ जा, और इसके अलावा इन्होंने कुछ नहीं कहा। और फिर इन्हें एक्टिंग में थोड़ा बहुत इंटरेस्ट आया। dheeraj बताते हैं कि मेरी लाइफ में एक वक्त ऐसा था जब मुझे एक्टिंग का ये भी नहीं आता था, लेकिन आज मैं टीवी का स्टार बन चुका हूँ। dheeraj का कहना है कि वह स्टार्टिंग में एक रैंप मॉडल बनना चाहते थे, लेकिन उनकी कम हाइट की वजह से पॉसिबल नहीं हो सका और फिर बाद में उन्होंने एक्टिंग फील्ड में अपना करियर बनाना बेहतर समझा और कुछ ही दिनों बाद इन्होंने एक्टिंग में ऑडिशन देना स्टार्ट कर दिया। शुरुआती दिनों में dheeraj ने बहुत सारे एड कमर्शियल किए और इन्होंने अब तक एक सौ पच्चीस से ज्यादा कॉमर्शियल एड्स किए हैं। इनका पहला शो था माता पिता के चरणों में स्वर्ग है। इन्होंने इस शो का ऑडिशन दिल्ली से ही दिया था और फिर उसके बाद ये दिल्ली से मुंबई आकर रहने लगी। हालांकि एक महीने तक शिफ्ट होने के बाद शूट नहीं हुआ, शो डिले हो गया और उस दौरान ये अपनी बॉडी बनाते रहे। लेकिन इंटरेस्टिंग बात तो ये है कि फर्स्ट शो मिलने के बाद भी dheeraj ने तीन महीने तक अपनी जॉब को रोक के रखा था। dheeraj आज भी इस बात को शेयर करते हुए बहुत हंसते हैं। dheeraj कहते हैं कि मेरी इच्छा थी मुंबई में एक अच्छे घर ढूंढने की, न कि काम ढूंढने की। इन्होंने सीरियल माता पिता के चरणों में स्वर्ग है में अंश का रोल प्ले किया और फिर उसके बाद जिंदगी के है स्माइल प्लीज, बहनें और कुछ तो लोग कहेंगे ऐसे कई सीरियल में काम किया, लेकिन इन्हें पॉपुलैरिटी ससुराल सिमर का सीरियल से मिली। ससुराल सिमर का में इन्होंने प्रेम का किरदार निभाया और इस सीरियल से इन्हें काफी ज्यादा पहचान मिली। हालांकि इस शो के चलते dheeraj और दीपिका के आपसी संबंध कुछ ठीक नहीं थे और दोनों ने ही एक दूसरे से बात करना बंद कर दिया था। dheeraj हमेशा से ये बात कहते आए हैं, मेरे अंदर वो बात नहीं है जो और एक्टर्स में है। dheeraj में स्पेशल बात ये थी कि चाहे जो सिचुएशन हो, उन्होंने मुस्कुराना नहीं छोड़ा और पूरे कॉन्फिडेंस के साथ आगे बढ़ते गए। और उसके बाद ये साल 2016 में जी टीवी के फेमस टीवी सीरियल kundalibhagya में नजर आए और इस सीरियल से भी इन्हें बहुत ज्यादा पॉपुलैरिटी मिली और इसमें इन्होंने karanluthra का रोल निभाया था और इसमें इनके अपोजिट नजर आ रही थी श्रद्धा आर्या, जो कि प्रीता लूथरा का कैरेक्टर प्ले कर रही थी। और इसमें इन दोनों की जोड़ी को फैंस ने बहुत ज्यादा पसंद किया और इतना कि आज भी फैंस इन्हें हैशटैग प्रीजन और हैशटैग धीसरा के रूप में देखना चाहते हैं। और इसके अलावा ये शेरदिल शेरगिल में भी नजर आ चुके हैं और इसमें भी इनके रोल को काफी पसंद किया गया। और हाल फिलहाल ये नजर आ रही हैं अपने newserial Saubhagyavati Bhava नियम और शर्तें लागू, जिसमें ये raghav का कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं और इसमें इनके अपोजिट नजर आ रही हैं अमनदीप सिद्धू, जो सिया का कैरेक्टर प्ले कर रही हैं और इसमें भी फैंस इनके किरदार को बहुत ज्यादा पसंद कर रहे हैं। अगर इनके Instagram फॉलोअर्स की बात की जाए तो आज इनके Instagram पर फोर मिलियन से ज्यादा फॉलोअर्स हो चुके हैं और ये Instagram पर काफी एक्टिव रहते हैं। फ्रेंड्स, अगर इनकी लव लाइफ की बात की जाए तो इन्होंने अपनी ऑल टाइम गर्लफ्रेंड विनी अरोरा से 16 नवंबर 2016 में शादी कर ली। विनी और dheeraj की मुलाकात 2009 में माता पिता के चरणों में स्वर्ग है शो के सेट पर हुई और तभी से दोनों रिलेशनशिप में हैं। dheeraj विनी को अपनी लाइफ का लेडी लव मानते हैं। उनका कहना है कि विनी जब से उनकी लाइफ में आई हैं तभी से उनकी किस्मत बदल गई और इसीलिए आज वो लोगों के दिलों में बस गए हैं। आइए फ्रेंड्स, इनके कुछ फैक्ट्स भी जान लेते हैं। dheeraj बताते हैं कि मैंने धीरे-धीरे एक्टिंग सीखना स्टार्ट किया था। dheeraj की स्ट्रगलिंग वहाँ से शुरू हुई जब।
तब इन्हें मालूम हुआ कि फ़र्स्ट शो एक साल में ऑफ़ होने वाला है, लेकिन तभी इन्हें शो ऑफ़ का मतलब नहीं मालूम था। dheeraj को नहीं मालूम था कि शो ऑफ़ होने के बाद दूसरा शो ढूंढना पड़ता है और फिर से ऑडिशन देना पड़ता है। उन्हें लगता था कि आप इंडस्ट्री में आए, पहला शो मिला, शूट हुआ और आप स्टार बन गए, लेकिन शो ऑफ़ होने के बाद उन्हें पता चला कि फिर से ऑडिशन देने के लिए कॉल करनी है और नया काम ढूंढना है। और यह सब बातें इन्हें फ़र्स्ट शो के बाद ही मालूम हुई और वहीं से इनकी स्ट्रगल जर्नी स्टार्ट हुई थी। फ्रेंड्स, शुरुआत में dheeraj नागिन सीज़न फाइव में वीर के किरदार में नज़र आए थे, लेकिन बाद में dheeraj की जगह शरद मल्होत्रा ने वीर का किरदार निभाया था। और इसके अलावा dheeraj ने कई म्यूज़िक वीडियो में भी काम किया है, जैसे ब्याह, मेरा दिल, हमको तुम मिल गए, जोगिया और और भी। dheeraj ने कई टीवी शो होस्ट भी किए हैं, जैसे सारेगामापा 2019 में होस्ट किया और इन्होंने dance India dance season seven भी होस्ट किया है। बात करें इनके अवार्ड्स की तो इन्हें Indian television academy award, gold award, India tele award मिल चुके हैं। dheeraj कहते हैं, मैंने विनी से बहुत कुछ सीखा है और वो हमेशा मुझे अच्छी एडवाइस ही देती हैं और वो हमेशा मुझे स्ट्रॉन्ग बनाती हैं। dheeraj अपने रियल नाम से ज़्यादा द karanluthra के नाम से फ़ेमस है और लड़कियां आज भी dheeraj की क्रश बनना चाहती हैं। और यह कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा कि आज dheeraj टीवी के स्टार एक्टर हैं। dheeraj को डांस करना बहुत पसंद है, dheeraj को शॉपिंग करना बहुत पसंद है, dheeraj को ट्रैवलिंग करना बहुत पसंद है, dheeraj को मूवी देखना बहुत पसंद है और वह एक फिटनेस फ्रीक भी हैं और यह एक डॉग लवर हैं। dheeraj के फेवरेट एक्टर सैफ अली खान और वरुण धवन है और इनके फेवरेट एक्ट्रेस आलिया भट्ट है और इनका फेवरेट प्ले क्रिकेट और फुटबॉल है और इनका favourite singer A R Rahman है और इनका फेवरेट प्लेयर विराट कोहली है और वह डी मोड मैगजीन के कवर पेज पर नज़र आ चुके हैं। dheeraj शाहरुख खान को अपना आदर्श मानते हैं। तो फ्रेंड्स, यह रही dheerajdhooper की छोटी lifestory. अगर ये वीडियो आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो जल्दी से काट दीजिएगा एक लाइक और ऐसे इंटरेस्टिंग एंड इंस्पायरिंग वीडियो देखते रहने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you for watching this video. Bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Love you friends.
Oh my God, we're back again.